यदि आप दिन में सिर्फ एक घंटा कोई light exercise करते हो और बाकी समय बैठे बैठे बिताते हो तो आप अपने पूर्बलजों का खाना पचाने की शम्ता खोच चुके हैं दो अनाज आपका शरीर एक साथ नहीं बचा पाता और फिर entry होती है ग्यास और आसिडिटी की इसका solution किसी भी अनाज के साथ सबजी ज्यादा खाएं एक कटोरी चावल खा रहे है तो तीन कटोरी सबजी खाएं एक रोटी खा रहे है तो साथ में दो कटोरी सबजी खाएं ये एक स्विच से आप अपनी ग्यास और आसिडिटी की प्रब्लम को जाता हुआ देखोगे पर रूल याद रखे, एक कटोरी अनाज तो तीन कटोरी सबजी आईए, रिपीट करिए मेरे साथ, एक कटोरी अनाज तो तीन कटोरी सबजी